kannauj के छिबरामऊ में खाना बनाते समय लीकेज सिलेंडर फटने से खाना बना रही महिला बुरी तरह घायल हो गई, जिसे नजदीकी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, जहां उसकी हालत चिंताजनक बनी हुई है। घटना kannauj के छिबरामऊ के बिरतिया मोहल्ले की है। यहां रहने वाले चंद्र प्रकाश की पत्नी सुशीला देवी घर में खाना बना रही थी कि अचानक सिलेंडर के रेगुलेटर में आग लग गई। जब तक सुशीला अपने को बचा पाती, देखते ही देखते आग फैल गई और एक जोरदार धमाका हुआ, जिससे पूरे मोहल्ले में अफरा तफरी मच गई। वहीं घर के लोग तेज धमाके से सहम गए। जब अंदर देखा तो बुरी तरह घायल सुशीला देवी को हॉस्पिटल भिजवाया गया। फायर ब्रिगेड की गाड़ी ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। फिलहाल घायल महिला की हालत नाजुक बनी हुई है।
कैसे क्या माँ बाप रोटी बना रहे थे और वो आग लगी है तो माँ ने उठा के छप्पर में फेंक दिया। फेंक दिया तो एक बच्ची थी वो तो चली गई चली गई तो तब तक आग लग गई। आग लगने के बाद पापा के थोड़ी चोट आ गई है, माँ के भी वो भी घबरा रही हैं। तो कोई नुकसान क्या है, छप्पर दीवार वाल सब बेकार हो गई है। मौके पे आए फिर वो भाग भाग ठाड़े पे जब आग लग गई कौन उठाए उसको।
ये खाना बनाते समय आग लग गई, ऊपर छप्पर रखा था तो वो नीचे गिर गया, जलता हुआ छप्पर उस पर गिरा, सिलेंडर हीट हुआ, उसी से सिलेंडर फट गया। थोड़ा इनके हाँ उंगली में जल गई है। इनका क्या नाम चंद्र चंद्र प्रकाश सना जीवालाल।
Brave news live के लिए kannauj से अमित चतुर्वेदी की रिपोर्ट।